नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों H P L T TET का जो एग्ज़ाम आज के दिन हुआ था उसको हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर। और मैं पहले ही आपको क्लियर कट कर दूँ कि ये कोई ऑफिशियल आंसर की नहीं है। जो भी प्रश्न यहाँ पर डिस्कस किए जा रहे हैं वो अपने निजी प्रयासों के ज़रिए ही मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। तो I hope कि आप लोगों के लिए ये वीडियो जो बहुत उपयोगी साबित होगी और इसमें अगर किसी भी प्रश्न में मुझसे कुछ गलती हो जाए तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बता सकते हैं कि इसका राइट आंसर ये रहेगा। जिन जिन प्रश्नों के उत्तर मुझे सटीकता से मालूम है वो मैं आपको बता दूंगा, जिसमें थोड़ा बहुत सस्पेंस रहेगा वो फिर हम आगे के लिए देखेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो का। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देखिए, बिल्कुल सामान्य सा प्रश्न है, रीतिकालीन काव्य को कितनी धाराओं में बांटा जाता है? तो यहाँ पर आप सिंपल सा याद रखेंगे, ये है आपका तीन, रीति सिद्ध, रीतिबद्ध, रीति मुक्त के नाम से। ठीक है, अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वो है यहाँ पर आलम रीतिकाल की किस धारा के कवि हैं? तो आप सब लोग जानते हैं, देखना आलम जो रहे हैं ये हैं रीति मुक्त कवि। और ये भी मैंने जो मॉक टेस्ट इससे पहले दिए हुए थे देखना, बहुत सारे प्रश्न वहाँ से थे और बहुत सारे प्रश्नों का आइडिया जो है वहाँ से आपको मिल जाना था। हालांकि हमने तीन ही इसमें मॉक टेस्ट किए थे देखना, लेकिन जो लाइव क्लास लगाई थी तो उसके लिए बहुत ईजी पेपर था, उतना भी ज़्यादा मुश्किल नहीं था। नेक्स्ट आता है, भारतीय आर्य भाषाओं को काल की दृष्टि से कितने वर्गों में विभाजित किया जा सकता है? तो आप सब लोग जानते हैं तीन ही है ये, जिसमें से प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं था। तो ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाना था। और मेरे पास डी सीरीज़ का ये पेपर है, अगर आपके पास भी डी सीरीज़ है तो आपके लिए तो ये ठीक रहेगा, बाकी लोग भी यहाँ से अपनी जो है आंसर की मैच कर सकते हैं। 1500 से लेकर के 1850 तक हिंदी की किन बोलियों का प्रयोग स्वतंत्र रूप में होने लगा था? तो ये था ब्रज, अवधी और खड़ी बोली, ये भी आप लोगों को याद होगा। देवनागरी लिपि का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ पर मिलता है? तो जयभट्ट के शिलालेखों में मिलता है, देखना ये। उसके बाद आता है प्रश्न संख्या छः, परिनिष्ठित भाषा का दूसरा नाम, ये मैंने बिल्कुल शुरुआती क्लास में ही बता दिया था, देखना ये है मानक भाषा या शुद्ध भाषा भी इसे कहते हैं। मुहावरे और लोकोक्तियाँ किसकी यथार्थ निधि है? तो यह तो आप सब लोग जानते हैं भाषा की ही निधि है। ठीक है, आठवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, कौन सा व्यंजन स्पर्श संघर्षी है? तो यहाँ पर हो जाएगा विकल्प नंबर बी। और नौवां प्रश्न है, देखिए, जिन शब्दों का आश्चर्य, हर्ष, करुणा, तो यहाँ पर सिंपल सा मतलब है कि जहाँ से भी इस तरीके की बात आती है तो विस्मयादिबोधक रहेगा इसका आंसर। अगला प्रश्न है दसवां, किसी शब्द का विपरीत अर्थ बताने वाला शब्द क्या कहलाता है? तो विलोम शब्द होता है वो। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किस पत्रिका का संपादन किया था? तो यहाँ पर सर्वप्रसिद्ध इसकी पत्रिका रही कवि वचन सुधा, इसको आप याद रखिएगा। सरस्वती महावीर प्रसाद द्विवेदी आप जानते ही हैं, इंदु जयशंकर प्रसाद, चांद महादेवी वर्मा, है ना। हिंदी का पहला <clears throat> साप्ताहिक पत्र किसे माना जाता है? तो उदंत मार्तंड जो था देखना, ये प्रथम पत्र भी माना जाता है और इसका रूप जो था वो साप्ताहिक ही रहा है। तीनों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, कौन मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार हैं? जैनेन्द्र। ये पहले भी मैंने आपको मॉक टेस्ट में भी बताया था ये प्रश्न, इसको याद रखिए। वृंदावन लाल वर्मा ऐतिहासिक थे। रेणु जो हैं वो आपके कैसे रहे हैं? आंचलिक रहे। अमृत राय जो है प्रगतिवादी रहे हैं।
हिंदी के किस उपन्यासकार को आदर्शोन्मुख यथार्थवादी बहुत बार बताया गया था, प्रेमचंद को कहा जाता है देखना। खेल जनेन्द्र की कब की रचना, ये 1928 में विशाल भारत में प्रकाशित हुई थी देखना, और ये पहली ही इसकी रचना रही है, तो बिल्कुल शुरुआत की रहेगी ये। पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए आपका जो है बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए। अगला प्रश्न है, यशपाल की कहानियों का पहला संग्रह पिंजरे की उड़ान जो रहा है ये किस सन में प्रकाशित हुई थी? तो 1939 में। मित्रों मरजानी, यारों की यार एवं ए लड़की किसकी रचना है? तो ये जो कृष्णा सोबती हैं देखना, उसकी रचना है ये। प्रेमचंद की कहानी कफन का आरंभ कैसे होता है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका हो जाएगा झोंपड़े के द्वार पर, ठीक है, बड़ी प्रसिद्ध कहानी है देखना। इसके बाद आता है इनमें से कौन सिद्ध नहीं है? तो देवसेन इसमें से सिद्ध नहीं थे, बाकी लुईपा, सरप्पा, गोरक्षपा ये आप सभी लोग जानते हैं कि ये सिद्धों में भी आते हैं। अपभ्रंश के प्रमुख कवि धनपाल की रचना भविष्य कहा, आदिकाल से प्रश्न पूछा गया है देखना यहाँ पर, इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? तो पहले ही मैंने आपको बता दिया था कि यहाँ से जरूर प्रश्न आता है, इसको जरूर पढ़ के जाना है आपको। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है देखना, यहाँ पर बाईसवां राजभाषा आयोग का गठन, ये भी मैंने मॉक टेस्ट में डाला हुआ था देखना आपको, तो 1955 में हुआ था, ठीक है। साहित्य को मिथ्यानुकृति प्लेटो ने माना था देखना, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। दूसरी परंपरा की खोज नामवर सिंह की रचना है, इंपॉर्टेंट कृति है। सिद्ध साहित्य कौन सी भाषा में लिखा गया है? संदा भाषा, ये तो बहुत आसान आसान से प्रश्न रहे यहाँ पर भी। दुहा पद या गेय पद, अपभ्रंश काल की बात आती है तो अपभ्रंश कहाँ पर था आपका? आदिकाल में ही था, आगे बढ़ने की जरूरत आपको नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, चील के घर मांस की धरोहर का अर्थ होता है कोई चीज़ ऐसे व्यक्ति को सौंपना जो स्वयं ही उसे अड़प जाए, यानी कि वहां पर वो सुरक्षित ना हो। अट्ठाईसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए यहाँ पर, त्रिशंकु की सी गति होना का मतलब होता है कहीं का न रहना, तो इसको भी आप एक बार जरूर देखिए। निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, अनुगृहीत, ठीक है, इसको करना है। संस्कृत के मूल शब्दों के बदले हुए रूप जो हिंदी में व्यवहार में आते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो वो है आपका तद्भव रूप, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा अलग हटके पूछा था इसको। साहित्य दर्पण का अनुवाद किस नाम से हुआ? तो इसका मुझे नहीं मालूम, अगर आपको किसी को पता है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अनुवाद प्राय उतना ही प्राचीन है जितना मूल लेखन और उसका इतिहास भी उतना ही भव्य और जटिल है जितना साहित्य की किसी दूसरी शाखा का। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए option number C, Theodore H Savary. लेकिन फिर भी मुझे इसमें थोड़ा सा सस्पेंस है, आप लोग एक बार ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर नाइडा और डास्टर्ट की परिभाषाएं तो मालूम है, लेकिन इसकी इसका नाम यहाँ पर नहीं है, तो मुझे ऐसा आ, मतलब अपने अनुभव के जरिए मैं कह रहा हूँ कि इसका ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, लेकिन श्योर नहीं हूँ, फिर भी आप एक बार ज़रूर इसको देख लेना, ठीक है। इनमें से मानक शुद्ध रूप कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर देखिए शुद्ध रूप वैसे तो उन्नासी की जगह उन्यासी होना चाहिए, तिरपन की जगह तिरपन होना चाहिए, तो लेकिन फिर भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी की तरफ ज़्यादा उचित रहेगा जाना।
बी की अपेक्षा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, देवनागरी लिपि में कितनी स्वर ध्वनियाँ होती हैं? तो ये आप सब लोग जानते हैं, ग्यारह स्वर हैं, दो इसमें अयोगवाह हैं। इनमें से कौन से वर्ण अयोगवाह कहलाते हैं? ये भी मॉक टेस्ट में डाला था मैंने, देखना अंग और अह जो है इसमें वो क्या है, वो आपके अयोगवाह हैं। किस बोली की प्रधान प्रवृत्ति औकारांत शब्द है? तो ये देखिए ब्रज यहाँ से जरूर पूछता ही पूछता है। खड़ी बोली तो आकारांत थी, अवधि जो है आपकी उदासीन वाकारांत है, ठीक है। बाकी कन्नौजी ओकार बहुला, ऐसे करके इसको आप देखना है। ओकार बहुला ही ब्रज मानी जाती है, लेकिन उसमें औकारांतता भी रहती है। और ये चीज़ यूजीसी नेट में भी ये प्रश्न I think पूछा हुआ था, तो वहाँ से आपको ये चीज़ दिख जानी थी। हिंदी साहित्य की भूमिका किसकी महत्वपूर्ण कृति है? यह है हजारी प्रसाद द्विवेदी की। रीतिकाल के लिए श्रृंगार काल नाम, और ये प्रश्न भी दिए हुए हैं, देखना विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हो गया, ठीक है, इसने दिया था इसको। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की परंपरा शुक्ल की परंपरा के समीक्षक हैं, तो यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी हो जाना चाहिए। चालीसवां प्रश्न है, प्रगतिशील लेखक संघ का प्रथम सम्मेलन लखनऊ में कब हुआ था? 1936 में हुआ था। यहाँ से भी जरूर प्रश्न आता ही आता है, देखना इस पेपर में। पानी शब्द में कितने वर्ण हैं? तो ये हैं चार, प आ यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, ऐसे करके इसको कीजिएगा। देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? ये आप सब लोग जानते हैं, ब्राह्मी लिपि से। खड़ी बोली का दूसरा नाम है कौरवी। हिततरंगिणी के लेखक हैं कृपाराम, ठीक है। छायावाद नामक पुस्तक किसकी रचना है? नामवर सिंह। तो यहाँ पर देखिए मैं डायरेक्ट ही बता रहा हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत अभी आपको फिलहाल है नहीं। आपको मालूम करना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, क्या आप 90 और 83 के क्राइटेरिया को पार कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर ज़्यादा नहीं है। और ये भी मैंने आपको बताया हुआ था देखना कि कौन कौन से समीक्षक आपको पढ़ने हैं, तो नामवर सिंह को यहाँ पर आप एक बार ज़रूर देखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट आता है छियालीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, हिंदी साहित्य के इतिहास के पुनर्लेखन की मांग किस ग्रंथ में की गई थी? तो इसका भी मुझे अभी आंसर मालूम नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको पता है तो आप बता सकते हैं। रामविलास शर्मा के अनुसार काव्य के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ कार्य किसने किया था? तो ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। महत्वपूर्ण है देखना। अनु का अर्थ क्या होता है? अनुवाद से लिया गया है ये प्रश्न। अनु का अर्थ होता है पीछे। ये मैंने आपको बताया हुआ था, मॉक टेस्ट में भी ये प्रश्न सेम वैसे ही रखा हुआ था। किस धारा के कवि लक्षण उदाहरण की पद्धति तो नहीं अपनाते किंतु उसका ध्यान अवश्य रखते हैं? तो ये है आपकी रीति सिद्ध कवि। मैंने आपको पहले भी बताया था देखना कि ये रीति का ध्यान जरूर रखते हैं लेकिन जो अपनाते नहीं है उसका, ठीक है, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। रसखान की प्रसिद्ध कृति प्रेम वाटिका का रचनाकाल क्या है? ये है वैसे जो पांड्यन पांडे वाली बुक है उसमें 1614 दिया है, तो यहाँ पर 1615 की तरफ हम जाएंगे कि एग्जैक्ट इसका ये आंसर होना चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से हिंदी का रूप क्या नहीं है? तो हिंदी का रूप इसमें से नहीं होना चाहिए था, ये था आपका कोंकणी। रेखता हिंदुस्तानी और उर्दू नुमा हिंदी हुई है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका होना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ गलत है तो फिर मुझे बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, न का उच्चारण स्थान क्या है? तो ये है दंत्य ध्वनि, इसको भी आप याद रखिएगा। त वर्ग के सभी वर्ण जो हैं वो दंत्य आते हैं। निम्नलिखित में से हिंदी नवरत्न में कौन सा कवि नहीं है? हिंदी नवरत्न रचना थी मिश्र बंधुओं की, तो इसमें जयशंकर प्रसाद को नहीं था। आधुनिक काल से केवल एक ही थे, वो थे भारतेंदु हरिश्चंद्र।
हिंदी साहित्य की प्रसिद्ध रूप गुण संपन्न प्रतिनिधि पत्रिका कौन थी? ये सब लोग आप जानते हैं, देखना ये है सरस्वती पत्रिका, बड़ी ही महत्वपूर्ण पत्रिका, यहाँ से भी प्रश्न ना पूछा जाए ऐसा हो ही नहीं सकता। मिश्र जी केशव बिहारी और देव के साथ साथ किस अन्य कवियों को श्रृंगारी कवियों की कोटि में रखते हैं? तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी। तो रीतिकालीन कवियों की बात अगर हो रही है तो यहाँ पर ये इसमें नहीं रहेगा। हिंदी साहित्य में किसके ऐतिहासिक ग्रंथ को सर्वाधिक महत्वपूर्ण बताया गया है? तो ये है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इनके साहित्य इतिहास ग्रंथ को सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। भावों और मनोविकारों का गहन अध्ययन करने वाले लेखक ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ही हैं। इनके देखा होगा आपने, इनके निबंधों के शीर्षक ही उसी प्रकार से ही रखे गए हैं, भावों और मनोविकारों से संबंधित भाव और मनोविकार पर इसने एक निबंध लिखा भी है। छायावाद की सुप्रसिद्ध कवित्री महादेवी वर्मा के आलोचनात्मक निबंध किस ग्रंथ में है? तो यह है विवेचनात्मक गद्य, इसको भी आप याद रखिएगा। निराला जी की साहित्यिक निबंधों में किस शैली को अपनाया गया है? तो यहाँ पर रहेगा आपका विश्लेषणात्मक शैली, ऑप्शन नंबर ए। प्रतिष्ठित काव्य संग्रह पल्लव की रचयिता कौन है? ये है सुमित्रानंदन पंत। प्रतिवेदन को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ये मैंने पहले ही आपको बता दिए थे, देखना। ड्राफ्ट का मतलब है प्रारूपण, नोटिंग का मतलब है आपका टिप्पण, ठीक है। यहाँ से जरूर प्रश्न आता था, ये मैंने आपको बताया हुआ था, मॉक टेस्ट में भी डाला हुआ है, इनको देखना। अरण्य का उचित पर्यायवादी शब्द ये है वन और जंगल, इसको भी आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास, रेडियो स्टेशन कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो ये मुंबई हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है यहाँ पर ऑल इंडिया रेडियो, ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन देखना, इसको आकाशवाणी नाम दिया गया था 1957 में। क्रॉस लाइन शीर्षक में कितनी पंक्तियां रहती हैं? तो इसमें I think एक होना चाहिए मेरे हिसाब से, पर आप एक बार फिर से इसको बता दीजिए, समाचार से संबंधित है ये। सिक्सटी सिक्स जो प्रश्न है देखिए, छह कारकों का ध्यान किस में रखा जाता है? तो समाचार लेखन में ही। एक चीज़ आपने नोटिस की होगी, पिछले लगातार एक दो प्रश्नों दो साल से जो है लगातार यहाँ पर आपको जो कार्यालय हिंदी वहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, और साथ ही साथ जो है आपका समाचार रंगमंच रंगालेख जो आपने कॉलेज कैडर में पढ़ा होता है देखना, कॉलेज एग्जाम में, कॉलेज की जो बीए के सिलेबस में है ये सारी चीज़ें, वहाँ से आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है, जिन कवियों की कविताओं से हिंदी कविता में प्रगतिशील कविता की धारा व्यापक और वेगवती हुई, वे हैं आपके नागार्जुन और शमशेर। इसको आप एक बार देखिएगा, कौन सा है ये, नागार्जुन और शमशेर बहादुर सिंह। नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल वाला सुप्रसिद्ध दोहा बिहारी ने किस राजा के लिए रखा था? ये राजा जयसिंह के लिए, आप सब लोग जानते हैं। भूषण का मूल गुण क्या है? तो ये है ओज गुण, इसमें महत्वपूर्ण था देखना। आगे कौन सा प्रश्न आता है? इसके बाद आता है पहला हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको मिला था? तो इसमें आप सिंपली याद रखेंगे, ये है आपके माखनलाल चतुर्वेदी। नेक्स्ट है कुंवर नारायण सिंह का जन्म कहाँ पर हुआ था? ये है आपका ऑप्शन नंबर ए फैजाबाद, इसको भी देखना है आपको, ठीक है। अगला है गीत फरोश के लहजे में व्यंग्य है, वह किस मजबूरी मजबूरी में गीत बेचता है? इसमें आएगा ऑप्शन नंबर सी विवशता।
तिहत्तर का है, शमशीर बहादुर सिंह ने दिल्ली विश्वविद्यालय में किस प्रोजेक्ट पर काम किया था, इसका मुझे मालूम नहीं है, आ, लेकिन अगर आप इसको सर्च करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं इसके बारे में ज़रूर चीज़ें मिल जाएंगी। कुआनो नदी का अर्थ क्या है, ये जो कुआनो नदी नामक कविता है देखना उसी में ही इसने बताया हुआ है, जहाँ पर है कुएं से निकली नदी, ठीक है। नेक्स्ट है पचहत्तरवां प्रश्न, प्रेत का बयान कविता में किसके प्रेत का वर्णन किया गया है, तो ये है आपका एक अध्यापक, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी आपके कॉलेज में लगी हुई है ये रचना। सूफी काव्य के लिए प्रचलित अन्य नाम क्या है, तो यह है प्रेमाश्रयी शाखा, आप सब लोग जानते हैं। आधुनिक हिंदी में संज्ञा के कितने भेद स्वीकार किए जाते हैं, तो यह पांच भेद। सिद्धों ने अपनी साधना का लक्ष्य किसे माना है, तो यहाँ पर आनंद, ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा 78 का। 79 टीवी सीरियल को हिंदी में क्या कहते हैं, और ये भी रिपीट हुए हैं क्वेश्चन देखना, दो तीन मतलब बहुत सारे क्वेश्चन इसमें रिपीट थे। टीवी सीरियल को हिंदी में क्या कहते हैं, धारावाहिक कहते हैं। अंधों का रंगमंच बहुत बार पूछा है ये प्रश्न, लगातार आप देखेंगे तीन चार साल के प्रश्न, तो वहाँ पर आपको ये प्रश्न बार बार दिखेगा। रेडियो नाटक। विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादश निष्पत्ति किसकी परिभाषा है, तो रस की परिभाषा है, सिंपल सी बात है देखना ये, इसको भी आप याद रखेंगे। श्रेष्ठ पात्र में अधिक क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए मेरे हिसाब से इसका ठीक होना चाहिए, लेकिन अगर आपको लगता है कि इसका कुछ और आंसर देखना है टी टू का, तो वो भी आप बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केदारनाथ सिंह ने किस विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य किया था, तो यहाँ पर रहेगा जेएनयू, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, इसको आप ध्यान में रखिए। कबीर वाणी में दोहों को क्या कहा, क्या नाम दिया गया है, तो यहाँ पर है इसका जो राइट आंसर ये है साखी, इसको आप देखिएगा। रामायणी में चौपाई है, दोहा चौपाई, सवैया जो आपका जो आपका सवैया इसमें था ही नहीं, और शब्द इसमें आता है जिसमें इसके गेय पद आते हैं, ये ध्यान रखना है आपको। सूरदास में कौन सा मुगल बादशाह, सूरदास से कौन सा मुगल बादशाह मिलने आया था, तो इसका ऑप्शन अभी मैं इसको रिकॉल नहीं कर पा, कर पा रहा हूँ, तो आप लोग उसका बता दीजिएगा आंसर। तुलसीदास का दार्शनिक मत विशिष्टाद्वैतवाद था 86 का। बरवै रामायण तुलसीदास की रचना है, ये आप सब लोग जानती हैं देखना, और रहीम की रचना बरवै नायिका भेद से प्रेरित होकर इसने इसको लिखा था, ठीक है। वृंदावन में मीरा की भेंट किस बंगाली भक्त से हुई थी, तो ये थे आपके जीव गोस्वामी, इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है रसखान का वास्तविक नाम, ये था सैयद इब्राहिम। घनानंद किस जाति के थे, ये थे कायस्थ, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होना चाहिए था। नाइन्टी वन क्वेश्चन है पंचतंत्र के लेखक, ये भी रिपीट हुआ है क्वेश्चन देखना, विष्णु शर्मा की रचना जरूर पूछी जाती है, तो इसको देखिए। कथकली किस राज्य का लोकनाट्य है, तो ये केरल। हिंदी का पहला उपन्यास लिखने वाले रचनाकार हैं लाला श्रीनिवास दास परीक्षा गुरु, ये तो आप सब लोग जानते ही हैं। द्विवेदी युग में किस भाषा के उपन्यासों का अनुवाद सर्वाधिक संख्या में हुआ है, तो यहाँ पर I think या तो अंग्रेजी या बांग्ला, यही हो सकता है, बाकी एक बार फिर आप मुझे बता दीजिएगा इसका आंसर भी। बापू गो, बाबू गोपाल राम गहमरी कैसे उपन्यास कर रहे हैं, ये हैं आपके तिलिस्मी, ठीक है। शिवशंभू की चिट्ठे निबंध, ये भी रिपीट हुआ है क्वेश्चन, बाल मुकुंद गुप्त का है। लोक शब्द का व्युत्पत्ति परक अर्थ मतलब देखना। अगला प्रश्न है 98, अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक का प्रकाशन, रिपीट क्वेश्चन है ये भी 1943 में। प्रसाद ने किस प्रकार के नाटक ज़्यादा लिखे, आप सब लोग जानते हैं ऐतिहासिक नाटकों के लिए जाना जाता है। लोकचित्त से सीधे उत्पन्न होकर सर्वसाधारण को परिचालित करने वाला साहित्य ही लोक साहित्य है, ये है आपका ऑप्शन नंबर ए, लेकिन श्योर नहीं है, ए या बी में से ही होना चाहिए इसका एक आंसर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आदिकाल को चारणकाल किसने कहा था? तो चारणकाल कहने वाले थे रामकुमार वर्मा। सरस्वती पत्रिका के यशस्वी संपादक, ये तो आप सब लोग जानते ही हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी। मैथिली हिंदी में रचित गद्य रचना का नाम क्या है? यह है वर्णरत्न वर्णरत्नाकर ज्योतिरीश्वर ठाकुर की रचना। ठीक है, इसको भी आप देखिएगा। खालिक बारी के रचयिता कौन है? तो खालिक बारी जो रचना रही है ये है अमीर खुसरो की रचना, ये भी मॉक टेस्ट में मैंने आपको डाला हुआ था देखना। भर्तृहरि के गुरु थे गुरु गोरखनाथ, ऑप्शन नंबर ए। जात्रा के मंचन में आसर किसे कहते हैं? तो आसर ये भी मुझे मालूम नहीं है दोस्तों, अगर आपको लगता है कि इसका आंसर आपको मालूम है तो आप बेझिझक जो है वो बता सकते हैं, ताकि सब लोगों को जो है सही आंसर सही तरीके से मिल जाए। ठीक है, सुन्नी और भूंकू का किस जनजातीय क्षेत्र से संबंध रहा? तो ये रहेगा आपका गद्दी। उसके बाद आता है संस्कृत में पहेली को क्या कहा जाता है? तो ये है प्रहेलिका, 108 का बी। और 109वां प्रश्न है त्यागपत्र उपन्यास का अनुवाद द रेजिग्नेशन नाम से किसने किया था? ये किया था अज्ञेय ने, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। जिस भा, जिस भाषा से अन्य भाषा में अनुवाद किया जाता है, ये भी रिपीट हुआ है क्वेश्चन देखना। से का मतलब है स्रोत भाषा और मैं का मतलब है लक्ष्य भाषा, ऐसे करके आपको याद रख लेना था। टैगोर को नोबेल पुरस्कार 1913 में मिला था, 111 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। 112वें प्रश्न में देखिए कछुआ धर्म, ये निबंध है किसका? चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी का, इसके निबंधों को जरूर पूछते हैं। रस संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य ये हैं भरत मुनि। नेक्स्ट है मर्चेंट ऑफ वेनिस का दुर्लभ बंधु नाम से अनुवाद किसने किया था? ये किया था भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, ये आप सब लोग जानते हैं, बहुत महत्वपूर्ण कृति है। ग्यारह वर्ष का समय कहानी में किसके किसकी मार्मिक व्यंजना की गई है? तो अतीत स्मृति। ग्राम कहानी किस मासिक पत्रिका में प्रकाशित हुई थी? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा इंदु। यशोधरा ग्रंथ की नायिका, नाम से ही पता चल रहा है यशोधरा ही है इसमें देखना। उसके बाद है त्यागपत्र उपन्यास की रचना कब हुई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में। एक भारतीय आत्मा के नाम से, ये भी मैंने मॉक टेस्ट में भी डाला था और रिपीट भी हुआ ये क्वेश्चन। तो यहाँ पर है माखनलाल चतुर्वेदी। आखिरी क्वेश्चन है बादल को घिरते देखा है, प्रकृति के अनुपम चित्र खींचने वाली रचना किसकी है? तो ये थे आपके नागार्जुन जी। तो ये थे 120 प्रश्न। I hope कि आप सब लोगों को यहाँ से ज़रूर कुछ ना कुछ सहायता हुई होगी और आ, मैं उम्मीद ये कर रहा हूँ कर रहा हूँ कि जितने भी लोगों ने इस बार लाइव क्लासेस अटेंड की थी और जिन्होंने भी मॉक टेस्ट दिए हैं और जितनी भी क्लासेस पहले हमारी हो चुकी हैं उनका अच्छे तरीके से लगाया होगा तो डेफिनेटली ये टेस्ट उनका क्लियर हो जाएगा। 83 और 90 का जो क्राइटेरिया है वो आप इन्हीं 120 प्रश्नों में से पूरा कर सकते थे अगर आपने आसानी से और अच्छे तरीके से इसको पढ़ा होता। तो hope for the best once again आप सब लोगों के लिए और इंतज़ार कीजिए रिजल्ट का। और जिस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको नहीं बता पाया हूँ उसके लिए मुझे खेद है, लेकिन फिर भी उम्मीद है कि आप सब लोग जो है उनका आ, उनके आंसर ढूंढने की कोशिश ज़रूर करेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो अभी के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।